अगर आप कोई चीज नहीं जानते, अगर आपको एसास होता है कि आपको कोई चीज नहीं मालूम है, क्योंकि ज्यादतर लोगों को ये एसास नहीं होता कि वो नहीं जानते, अगर आपको एसास होता है कि आप नहीं जानते, तो आपकी बुद्धी के लिए उसे जानने की अगर आप एक चुहे को भी किसी जगा पर छोड़ दें, तो वो दो मिनिट में उस जगा में हर चीज को खोजबीन कर लेंगे. ऐसा करने कि उनके अपने कारण होते हैं, खुद को सुरक्षित रखने की वज़े से. ये जानने के लिए कि वो जगा कैसी है, वो अपने आसपास की हर चीज की जानकारी ले लेंगे. इंसान की बुद्धी खुद की सुरक्षा से आगे तक जाती है, तो इंसानी बुद्धी स्वाभाविक रूप से और ज्यादा चीज़ें जानना चाहती है, जिसका संबंध हमारे जीवित रहने से नहीं है. हाँ, हम अपने जीवित रहने की चिंता करते हैं एक हद तक, लेकिन जब उसका इंतजाम हो जाता है, तो हम चैन से नहीं बैठते हैं, हम और ज्यादा जानना चाहते हैं, अंतहीन तरीके से और ज्यादा. हमें जितना ज्यादा एसास होता है कि हम नहीं जानते, जानने की चाहत उतनी ही ज्यादा होती है. तो जानने की ये इच्छा, जब ये एक तलाश के रूप में बहुत तीवरिता से अभिवक्ती पाती है, तो हम इसे आध्यात्मिक प्रक्रिया कहते हैं. या दूसरे शब्दों में, आध्यात्मिक्ता का आधार ये एसास है कि मैं नहीं जानता. लेकिन जब आप कहते हैं कि मैं धार्मिक हूँ, तो आप खुद को विश्वास करने वाला बता रहे हैं. जब आप कहते हैं कि आप विश्वास करते हैं, तो आप कह रहे हैं कि हर वो चीज जो मैं नहीं जानता, मैं उसकी कलपना कर लूँगा. मैं कैसे उसकी कलपना करूँगा? उसकी कलपना करने के लिए मैं किसकी मदद लूँगा? हो सकता है कि ये हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग हो. कोई इनसान इसे धर्म ग्रंथों की मदद से पूरा करता है, कोई इसे एक पुजारी की, पंडित की, या एक गुरू की, या किसी और की मदद से पूरा करता है. लेकिन आप किसी अधिकारी या सत्ता को खोचते हैं. आप अपने जीवन में एक तरह से समझोता करते हैं, कि सत्य के बजाए, आप एक अधिकारी को सत्य की जगा बिठा देते हैं. आध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब है, कि आपके लिए सत्य ही एक मात्र सत्ता है, कोई अधिकारी आपके लिए कभी भी सत्य नहीं है, तो ये दो अलग पहलू है, बतकिस्मती से दोनों का एक ही सांस में एक साथ इस्तेमाल किया जाता है। आध्यात्मिक प्रक्रिया विश्वास की मांग नहीं करती, क्योंकि विश्वास और आध्यात्मिक प्रक्रिया एक साथ नहीं चलते, आध्यात्मिक प्रक्रिया लगातार चलती खोज है, यह आपके सवालों को पैना बनाने का तरीका है, ताकि वो गहरे और गहरे उतर सकें, किसी दूसरी चीज के अंदर नहीं, बलकि आपके भीतर, लेकिन आप हर चीज को सिर्व वैसे ही जानते हैं, जैसे वो आपके भीतर होती है, आप कुछ और नहीं जानते, अगर आप इन लोगों को देखते हैं, तो ऐसा लगता है कि वो वहाँ है, लेकिन असल में आप उन्हें उसी तरह से जानते हैं, जैसे उनकी छवी हमारे मन के परदे पर बन रही है, कोई और तरीका नहीं है, आपके लेज जीवन को अनुभव करने का कोई दूसरा तरीका नहीं है, सिवाए उस तरह से जैसे ये आपके भीतर घटित होता है, अब आध्यात्मिक प्रक्रिया एक लगातार कोशिश है, ये पक्का करने की, कि मेरे भीतर ये जैसे होता है, वो एक विक्रित नजरिया नहीं है, मेरा दरपन कहीं टेड़ा मेड़ा तो नहीं है, ये समतल दरपन है, ये मुझे चीज़ों को वैसे ही दिखाता है, जैसे वो हैं, ये किसी चीज़ को बिगारता नहीं, मेरे विचारों की वज़े से, मेरी भावनाओं हो और मैं हर चीज़ को वैसे देख सकून जैसी वो है यही आध्यात्मिक प्रक्रिया है